Hello everyone, welcome to G Centrick. और मैंने Three Phase Transformer को जी सेंट्रिक एप्लीकेशन पे लेक्चर नंबर 57 से 68 के बीच में पूरा का पूरा Three Phase Transformer बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया है, ठीक है। अब मैं इसका शॉर्ट इंट्रो, इतने सारे लेक्चर जो 57 से 68 लेक्चर का समराइज 10 मिनट के अंदर आपको बता दूंगा कि मैंने असल में वहां पे क्या-क्या पढ़ाया है और क्या-क्या आपको याद रखने वाली चीजें हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो सेगमेंट मैंने वहां पे कवर किया है, जो सबसे पहला सेगमेंट है वो फेजर ग्रुप का देखा है हम लोगों ने। फेजर ग्रुप के बारे में हम लोगों ने स्टडी किया है। अब फेजर ग्रुप को मैं यहाँ पे डिटेल डिस्कशन तो नहीं कर सकता। फेजर ग्रुप्स को हम लोगों ने क्या है, सबसे पहले तो मैंने कंस्ट्रक्शन के बारे में बताया कि Three Phase Transformer का कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, उस कंस्ट्रक्शन को जानने की जरूरत नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, न्यूमेरिकल वहां से नहीं आता है, ठीक है। कोर टाइप, शेल टाइप कैसे होते हैं, ठीक है, उनमें फ्लक्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, सारा चीज मैंने कंस्ट्रक्शन डिटेल बताई है। फिर मैंने एक स्टैंडर्ड रूल्स बताए, सारे के सारे स्टैंडर्ड रूल्स क्या होते हैं Three Phase Transformer को एनालाइज करने के लिए। वो रूल्स के बाद बारी आती है फेजर ग्रुप्स की। फेजर ग्रुप बहुत important, phasor groups, phasor groups. इन ग्रुप्स को मैंने क्लॉक की हेल्प से, मैंने क्या पूरी दुनिया क्लॉक की हेल्प से ही डिस्क्राइब करती है। क्लॉक, क्लॉक, क्लॉक मतलब जो हमारी जो नेचुरल घड़ी होती है उसी क्लॉक के हिसाब से हम लोगों ने plus thirty degree minus thirty degree है ना। क्लॉक में देखिए, क्लॉक में क्या हुआ, एक बड़ा कांटा एक छोटा कांटा, ये बज रहे हैं बारह, यहाँ पे बारह, यहाँ पे छः, यहाँ पे तीन और यहाँ पे नौ, ठीक है, यहाँ पे वन, यहाँ पे इलेवन, ठीक है। और घड़ी में क्या होता है, घड़ी में एक बड़ा कांटा होता है, एक छोटा कांटा होता है, एक बड़ा कांटा है ना और एक छोटा कांटा होता है। सेकंड का कांटा जो घूमता है उसको हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये बड़ा कांटा हमारा और ये छोटा कांटा। तो ये जो बड़ा कांटा होता है, ठीक है, और जो फेजर का जो रोटेशन है, फेजर का जो डायरेक्शन है वो हम लोग एंटी क्लॉकवाइज ही देखते हैं, एंटी क्लॉकवाइज। तो इसको हम लोग मानते हैं, जो बड़ा कांटा है उसको एचवी मानते हैं और जो छोटा कांटा है उसको क्या मानते हैं हम लोग, एलवी मानते हैं, ठीक है। समझ में आई ये चीज, ये एचवी और ये एलवी ट्रांसफार्मर का आ, जो Three Phase Transformer है, एचवी एलवी, प्राइमरी सेकेंडरी से हम लोग नहीं लेंगे, यहाँ पे एचवी एलवी से लेंगे, high voltage low voltage side, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इस फेजर में देखेंगे इस इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है वो थर्टी डिग्री होगा, ठीक है, आई बात समझ में। तो यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि जो एचवी है वो आपका क्या कर रहा है, लीड कर रहा है, एलवी क्या कर रहा है, लैग कर रहा है, ऐसा बोल सकते हैं। तो यहाँ पे घड़ी का जो बता रहा है वो क्या है, वन दिखा रहा है, वन दिखा रहा है, तो उस वन से हम लोग नोटेशन देते हैं। ऐसा ही सिमिलरली अगर एलवी इस साइड में होगा, एलवी अगर इस साइड में हुआ तो ये कितना बजेगा, ग्यारह बज रहा होगा इस टाइम पे, ठीक है, ग्यारह बज रहा होगा इस टाइम पे। एलवी क्या करेगा, लीड करेगा, एचवी क्या करेगा, लैग करेगा। इस तरीके से देख सकते हैं। एक बजता है छह बजेगा, जब छह बजेगी तब छोटा कांटा कहाँ आ जाएगा, छह पे, और बड़ा कांटा बारह पे, तब छह बज रही होगी और एंगल क्या होगा, वन एटी डिग्री होगा, ठीक है। और एक, एक और कंडीशन क्या बनेगी, जब बारह बजेगी या फिर उसको हम लोग जीरो डिग्री भी बोल सकते हैं, ठीक है, जीरो डिग्री, तो छोटा कांटा एग्जैक्टली कोइंसाइड करे तब क्या हो जाएगा, बारह, या फिर हम लोग ये बोल सकते हैं जीरो डिग्री। तो चार कैटेगरी में हम लोगों ने फेजर डायग्राम ली है, जीरो डिग्री, ठीक है, प्लस थर्टी डिग्री, Minus thirty degree, minus thirty degree और one eighty degree, one eighty degree, ठीक है। तो क्लॉक के हिसाब से ये अलग-अलग तरीके से हम लोगों ने समझा है। बाकी डिटेल डिस्कशन आपके फुल कोर्स में अवेलेबल है, आपको पता भी होगा, जस्ट मैं आपको एक रिवीजन करवा रहा हूं, ये भी चीज हम लोगों ने पढ़ी है, ठीक है। और जितने भी फेजर बेस्ड प्रॉब्लम है वो सारी की सारी प्रॉब्लम्स हम लोगों ने phasor based problem, phasor based problem देखी। अभी मैं बता दूंगा कौन सा लेक्चर आपको पढ़ना है वहां का, है ना। फेजर बेस्ड प्रॉब्लम हम लोगों ने देखी है, स्टार डेल्टा स्टार, है ना, कनेक्शन वगैरह सब कुछ हम लोगों ने वाइंडिंग डायग्राम वगैरह देखे। तो एक सेगमेंट तो ये रहा। सेकंड सेगमेंट जो है हमारा, जहां से क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं फेजर के अलावा, एक तो फेजर बेस्ड हो गया, दूसरा नॉन फेजर क्वेश्चंस। अब यहां पर स्टैंडर्ड रूल्स है, तीन स्टैंडर्ड रूल आपको मैं बताऊंगा, वन टू थ्री, सारे के सारे Three Phase Transformer के प्रॉब्लम इन्हीं तीन रूल से सॉल्व हो जाने हैं, ठीक है। फुल कोर्स में मैंने डिटेल डिस्कशन दिया है, बस यहां पे मैं तीन रूल बता देता हूं। रूल नंबर फर्स्ट कि ट्रांसफार्मर का जो ईएमएफ पर टर्न है प्राइमरी और सेकेंडरी का, वो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, ठीक है। ईएमएफ पर टर्न प्राइमरी और सेकेंडरी का ट्रांसफार्मर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ये तो हम पहले से जानते हैं, इसी रूल से हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन क्रैक कर सकते हैं। कैसे क्रैक कर सकते हैं, ईएमएफ पर टर्न, ईएमएफ पर टर्न, ईएमएफ पर टर्न वो कितना हो जाएगा, ईएमएफ पर टर्न, ये हो गया। दोनों क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। अच्छा, यहाँ पे ईएमएफ की जगह हम लोग वोल्टेज भी यूज कर सकते हैं, ईएमएफ की जगह हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, वोल्टेज भी यूज कर सकते हैं। तो ईएमएफ बोले या फिर वोल्टेज पर टर्न बोले, एक ही बात है, ठीक है। इस तरीके से हम लोग यूज कर सकते हैं। अब याद रखिएगा ये हम लोग फेज फेज में ही लेंगे, फेज फेज में ही लेंगे, फिर जाके लाइन में जैसा भी होगा रिस्पेक्टिव कन्वर्जन हो जाएगा, लाइन फेज स्टार डेल्टा जैसा भी रहेगा। इसके ऊपर मैं कुछ एक आध न्यूमेरिकल बता दूंगा, वो न्यूमेरिकल कर लेना तो पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएगी कि स्टैंडर्ड न्यूमेरिकल दो से तीन न्यूमेरिकल बता दूंगा, पूरी Three Phase Transformer की कहानी आपको समझ में आ जाएगी। सेकेंड पॉइंट है, सेकेंड पॉइंट क्या है, एमएमएफ बैलेंस। प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों का एमएमएफ क्या रहेगा, बराबर रहेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, एमएमएफ। एमएमएफ का मतलब है I one N one equal to I two N two. Primary और सेकेंडरी, या फिर हम लोग क्या बोल सकते हैं, एचवी और एलवी दोनों साइड का जो एमएमएफ है वो क्या रहेगा, बराबर रहेगा। इस वाले इक्वेशन से, अच्छा इसमें एक चीज ध्यान रखना कि जो करंट है वो हमेशा क्या रखना, शुरुआत में पर फेज में रखना, तो आपका काम बड़ी आसानी से बन जाएगा। तो ये आपका एमएमएफ इक्वेशन, एमएमएफ इक्वेशन और ये आपका ईएमएफ पर टर्न, ईएमएफ पर टर्न, पर टर्न, ईएमएफ पर टर्न, ठीक है। ये दो इक्वेशन बहुत ही काम की, इनसे बहुत सारे न्यूमेरिकल आपके सॉल्व हो जाने हैं, ठीक है। एक लास्ट एक और चीज है कि ट्रांसफार्मर की एक और क्या ब्यूटी है कि उसका प्राइमरी का, या फिर हम ये बोल सकते हैं एचवी साइड का जो केवीए है और जो एलवी साइड का केवीए वो क्या होता है, बराबर। Power should be constant. Transformer क्या करता है, वोल्टेज या करंट को स्टेप अप स्टेप डाउन करता है, बट पावर दोनों साइड में क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो उसी का हम लोग फायदा उठाएंगे। तो यहां पर हम ये बोल सकते हैं केवीए, केवीए जो इनपुट साइड, इनपुट मतलब जहां पे हम लोगों ने सोर्स लगा रखा है और जिस साइड में लोड लगा रखा है उसको आउटपुट बोल देंगे। तो KVA output, KVA input equal to KVA output. तो इस वाली एक्सप्रेशन से भी बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग डायरेक्टली सॉल्व कर पाएंगे। तो by using this three equation, by using this three equation आप Three Phase Transformer के कोई भी न्यूमेरिकल जो नॉन फेजर न्यूमेरिकल है, फेजर वाले न्यूमेरिकल इसी से करना है, नॉन फेजर न्यूमेरिकल सारे के सारे इन तीन पॉइंट से ही आप क्रैक कर जाएंगे। जो लोग मशीन पढ़े होंगे उनको पता होगा कितनी खूबसूरत तरीके से हम लोगों ने इन तीन पॉइंट का यूटिलाइज किया है और सारे क्वेश्चन कर लिए। अब देखिए गाइस, जनरली क्या होता है ना, Three Phase Transformer देखते से स्टूडेंट घबरा जाते हैं बहुत सारी चीजें, क्योंकि वो हर बार क्या करता है, क्वेश्चन के बेसिस पे मेथड्स रटने लग जाते हैं कि अच्छा इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो ऐसे करना, इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो ऐसे करना, इस टाइप का क्वेश्चन कर। तो ऐसे करोगे तो बहुत सारी दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि वहां पर फिर नया क्वेश्चन आएगा, फिर कहीं फंस जाओगे। आपको ऐसे याद नहीं रखना, क्वेश्चन जो कॉन्सेप्ट है क्वेश्चन से नहीं बनाने, कॉन्सेप्ट जो है उसके बेसिस पे हमें क्वेश्चन करना है, और कॉन्सेप्ट ये तीन पॉइंट है। बस ये तीन पॉइंट, ऐसा नहीं है कि सिर्फ तीन पॉइंट आज सर ने बता दिए तो हमें आ जाएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं लगाओगे जब तक ये इसका जब इंप्लीमेंटेशन नहीं करोगे जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा क्वेश्चन लगाने का। ठीक है, तो आपको मैं बता देता हूं यहाँ पे कि कौन से यहाँ पर है मेरे पास लिखे हुए डायरेक्टली मैं आपको बता देता हूं कि अल्टीमेटली आपको अगर फेजर सारा का सारा समझना है तो लेक्चर नंबर फेजर के बारे में लेक्चर नंबर 59 में पूरा थ्योरी वर्जन है, पूरा थ्योरी, तो जिसमें आपको पूरा समझ में आ जाएगा। 30 मिनट्स का ही थ्योरी है, लेक्चर ज्यादा बड़े नहीं है, है ना, आप बहुत जल्दी कर लग, कर सकते हैं, आगे बढ़ा बढ़ा के भी देख सकते हैं। लेक्चर नंबर 59 में पूरा पूरा थ्योरी कवर हो जाएगा, जिससे कि पूरा फेजर के बारे में अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। ठीक है, और आपको बता देता हूं मैं कि लेक्चर नंबर, लेक्चर नंबर 61, लेक्चर नंबर 60, लेक्चर नंबर 60, 61 और 62, इन तीन लेक्चर में से आपको क्या-क्या क्वेश्चन करना है। लेक्चर नंबर 60 से क्वेश्चन नंबर 89 करना है आपको, लेक्चर नंबर 61 से क्वेश्चन नंबर 92 करना है। ठीक है, ये 89 क्वेश्चन कर लोगे तो आपको काफी कुछ ये तीन पॉइंट कैसे लगाना है सब कुछ समझ में आने लग जाएगा। Lecture number 92, then lecture number 62 से दो क्वेश्चन है। लेक्चर नंबर 62 से क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96 और क्वेश्चन नंबर 97। ठीक है, तो मात्र ये चार क्वेश्चन आप करिए, चार क्वेश्चन में पूरा का पूरा Three Phase Transformer के सारे वेरिएशन मैंने कवर कर दिए, इससे ज्यादा की आपको जरूरत नहीं है। और GATE एग्जामिनेशन में भी, GATE एग्जामिनेशन में भी यहीं से सिर्फ और सिर्फ ये दो पोर्शन से ही ज्यादातर न्यूमेरिकल आते हैं। बट मैंने एक दो चीजें और एक्स्ट्रा पढ़ाई है Three Phase Transformer में। तीसरे नंबर का जो सेगमेंट है वो हार्मोनिक्स है, वो क्या है आपके हार्मोनिक्स। हार्मोनिक्स से डायरेक्टली क्वेश्चन कभी नहीं पूछा जाएगा, थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनता है हार्मोनिक्स से, ठीक है, बट ये कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जिसको कॉन्सेप्ट पढ़ना हो तो ये लेक्चर नंबर 63 और 64 में पढ़ लेना, लेक्चर नंबर 63 और 64 में पढ़ लेना। But GATE point of view के, GATE पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है हार्मोनिक्स, गेट के क्वेश्चन यहां से नहीं आते हैं, ये अदर देन गेट एग्जामिनेशन में काम का है, गेट के न्यूमेरिकल यहां से ही आएंगे, ठीक है। अच्छा, हार्मोनिक्स का एक शॉर्ट इंट्रो दे देता हूं मैं आपको। देखिए जो, अ, पॉसिबल वाइंडिंग कनेक्शन वो क्या हो सकते हैं, स्टार विदाउट ग्राउंड, डेल्टा और स्टार विथ इसका जो न्यूट्रल है वो ग्राउंड हो जाए, ये तीन कनेक्शन पॉसिबल है। तो अब देखिए यहां पर स्टार में आप ये ध्यान रखिए, स्टार में देखिए चार चीजें हमारे पास ट्रांसफार्मर में होती है, कौन कौन सी होती है, line current, phase current, line current और फेज करंट, लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज, ठीक है, चार क्वांटिटी है। करंट में भी लाइन फेज, वोल्टेज में भी लाइन फेज। अब इन चार आउट ऑफ फोर क्वांटिटीज किस किस में थर्ड और कौन सा हार्मोनिक्स डोमिनेंट होता है, थर्ड हार्मोनिक्स ही क्या होता है, डोमिनेंट होता है। तो आपको देखना है कि इनमें से, इन चार क्वांटिटी में से किस किस में कौन कौन सा हार्मोनिक्स प्रेजेंट रहेगा। तो जब मैं बात करूंगा स्टार, जब मैं क्या बात करूंगा, स्टार, स्टार विदाउट ग्राउंड, तो इसमें मात्र फेज वोल्टेज में ही क्या रहेगा, थर्ड हार्मोनिक्स रहेगा, थर्ड हार्मोनिक्स रहेगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ फेज वोल्टेज में ही, फेज वोल्टेज में ही थर्ड हार्मोनिक्स रहेगा, बाकी किसी में भी नहीं रहेगा। बहुत ध्यान से सुनना, सिर्फ फेज वोल्टेज, थर्ड हार्मोनिक्स सिर्फ फेज वोल्टेज में ही रहेगा, बाकी किसी में नहीं रहेगा। कब, जब winding connection star without grounding हो तो। डेल्टा कनेक्शन, डेल्टा कनेक्शन की खासियत है कि मात्र जो थर्ड हार्मोनिक्स है वो आपके फेज करंट में ही रहेगा, थर्ड हार्मोनिक्स काय में रहेगा, मात्र फेज करंट में ही रहेगा। इसका एडवांटेज भी है हमें, ठीक है, इसका एडवांटेज भी होता है हमें, आगे चल के बताएंगे एडवांटेज। तो जो आपका करंट है फेज करंट, उसी में थर्ड हार्मोनिक्स रहेगा, बाकी किसी में भी नहीं रहेगा। और star, star neutral grounding with neutral, neutral को अगर ग्राउंड कर दे तब क्या होगा, तब आपको यह देखना है कि सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ यहां पे लाइन करंट, फेज करंट और फेज वोल्टेज तीनों के तीनों में ही थर्ड हार्मोनिक्स क्या रहेगा, अवेलेबल रहेगा, पॉसिबल रहेगा, बट लाइन वोल्टेज में थर्ड हार्मोनिक्स नहीं रहेगा। That is the biggest advantage. जब आप स्टार कनेक्शन कर देते हैं तो उसके लाइन में थर्ड हार्मोनिक्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। ये बात पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आपने देखी होगी, ठीक है। थर्ड या थर्ड के मल्टीपल, थर्ड के मल्टीपल लाइक 9, इस तरीके से जितने मल्टीपल हो सकते हैं उनमें भी थर्ड हार्मोनिक्स प्रेजेंट नहीं होगा लाइन वोल्टेज में, बाकी सब में फेज में रहेगा। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। तो ये एक एडवांटेज है आपका स्टार वाइंडिंग का। तो ये हार्मोनिक्स का मैंने एक, अ, शॉर्ट समरी आपको बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट एक और चीज हम लोगों ने देखी है, एक और चीज देखी है जिसका हम ये बोल सकते हैं कि वहां से क्वेश्चन आपके दो एक साल में एक बार आ जाते हैं, three winding transformer, three winding transformer.
ठीक है, तो लास्ट सेगमेंट जो हमने पढ़ा थ्री वाइंडिंग ट्रांसफार्मर पढ़ा। देखिए थ्री वाइंडिंग ट्रांसफार्मर क्या है, एक तरीका बहुत ज्यादा मुझे डिटेल वर्जन बताने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए यहाँ पे हम लोगों ने सोर्स दिया, सप्लाई दिया, ठीक है, और इधर हमारा मेन लोड है, मेन लोड है, ठीक है। अब मान लीजिए हमें जो, अ, लोकल, लोकलाइज जितने भी हमारे इस ट्रांसफार्मर यार्ड में जो सिंगल फेज सप्लाई या जो लोकल हमारे लोडिंग है उसको सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से नहीं लेके एक फ्यू-, जो स्मॉल टर्न्स का एक यहाँ पे ले लेंगे आउटपुट, और वो हम लोग यहाँ पे जितना भी लोकल लोड कनेक्ट है, लोकल जितने भी एसेसरीज या लोकल जितना भी ट्यूबलाइट या फैन या जितना भी यार्ड में थोड़ा बहुत जरूरत पड़ रहा होगा हमें, तो लोकल लोड को हम लोग कनेक्ट कर देते हैं। अब देखिए कई बार इंटरव्यू में आपसे पूछा जाता है कि जो थर्ड वाइंडिंग है इसका इंपॉर्टेंस बताइए। तो पहला तो इंपॉर्टेंस क्या है आपका कि जितना भी लोकली कनेक्टेड लोड है उसको हम लोग डायरेक्टली, क्योंकि ये तो क्या हाई वोल्टेज लाइन होगी, मान लीजिए यहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं ये इलेवन के वी है तो ये 400 किलो वोल्ट है थोड़ी देर के लिए, वैसे यहाँ पे इलेवन के वी से 400 किलो वोल्ट, तो हम 400 किलो वोल्ट से सप्लाई नहीं लेके एक फ्यू टर्न्स हम लोग ले लेंगे ताकि उसको हम लोग 220 वोल्ट या 440 वोल्ट का हम लोग एक सप्लाई ले लेंगे, ठीक है, जहां से हम लोग यूटिलिटी कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहां से लेंगे हमें तो 400 किलो वोल्ट से अगर हम लोग डायरेक्टली लोकल लोड कनेक्ट करेंगे तो वो सही चीज नहीं है, तो उसके लिए फ्यू टर्न्स हम लोग ले लेंगे। तो पहला एक एडवांटेज तो ये है कि लोकल लोड को हम लोग सप्लाई देने के लिए थर्ड वाइंडिंग का यूज करते हैं। एक और क्या है, एक और टेक्निकल एडवांटेज ये है कि अगर इसका कनेक्शन, इस थर्ड वाइंडिंग का कनेक्शन हम लोगों ने डेल्टा में रख दिया, डेल्टा कनेक्शन रख दिया इसका, ठीक है, डेल्टा कनेक्शन रख दिया, तो इसके अंदर इस डेल्टा में, ये डेल्टा अगर डेल्टा कनेक्शन होगा तो इसके अंदर थर्ड हार्मोनिक्स का, थर्ड हार्मोनिक का क्या है, फेज करंट फ्लो हो रहा है, और ये क्या करेगा अल्टीमेटली जो आपका कोर के अंदर जो फ्लक्स है, ऑपरेटिंग फ्लक्स, इस कोर के अंदर जो ऑपरेटिंग फ्लक्स है इसके अंदर का जो थर्ड हार्मोनिक्स है, थर्ड हार्मोनिक्स है उसको कहीं ना कहीं डिक्रीज करेगा। ऑपरेटिंग फ्लक्स को डिक्रीज नहीं करेगा, ऑपरेटिंग फ्लक्स के अंदर जो थर्ड हार्मोनिक कंपोनेंट है उसको काउंटर करेगा, उसको रिड्यूस कर देगा ये वाला करंट, क्योंकि ये करंट भी क्या करेगा, एक flux, third harmonics flux create करेगा, जिससे ओवरऑल ये वाला फ्लक्स आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो आपके ट्रांसफार्मर के कोर में जो अनवांटेड कंपोनेंट या हार्मोनिक्स कंपोनेंट है थर्ड हार्मोनिक्स की वजह से वो कहीं ना कहीं रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है। तो आपका जो वोल्टेज का वेवफॉर्म होगा वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्मूथ हो जाएगा। आई बात समझ में? तो इसका एक और टेक्निकल या बिगेस्ट एडवांटेज ये है कि थ्री वाइंडिंग का जो तीसरा वाइंडिंग है, है ना, टर्शरी जिसको बोलते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी और टर्शरी, उसको डेल्टा में कनेक्ट कर देंगे, ये एडवांटेज है। अब जैसे इसके न्यूमेरिकल कैसे करना है, देखिए इसके न्यूमेरिकल आपको कैसे कैसे करना है वो आपको बता देता हूं मैं आपको। ये नंबर ऑफ टर्न्स एन वन, ये नंबर ऑफ टर्न्स एन थ्री और ये नंबर ऑफ टर्न्स एन टू।
ठीक है, तो इनके रिस्पेक्टिव करंट भी होंगे। तो एमएमएफ बैलेंस वाली इक्वेशन लगा दीजिए, I one N one equal to I two N two plus I three N three. और ज्यादातर केस में नो लोड करंट जो होता है, आई नोट करंट, वो क्या करते हैं हम लोग नेग्लेक्ट लेते हैं, ठीक है, ज्यादातर केसेस में। तो ये हो गया हमारा एमएमएफ बैलेंस्ड का equation, I one N one equal to I two N two plus I three N three. इस तरीके से इस इक्वेशन के थ्रू आप सारे के सारे न्यूमेरिकल कर पाएंगे। अच्छा, और क्या कर सकते हैं आप कि यहाँ के जो भी लोड, लोडिंग है, जो भी रजिस्टिव लोड या जो भी रहेंगे, उनको रेफर करके आप प्राइमरी साइड में भी ले जा सकते हैं। और प्राइमरी साइड में जैसे ही इनके लोडिंग प्राइमरी साइड में ले जाओगे तो आपका ये सारे के सारे लोडिंग जैसे लाइक रजिस्टर या फिर कैपेसिटिव लोड हो सकता है, ये सब पैरेलल में आ जाएंगे, ठीक है। तो देन आपका क्या है, पैरेलल सर्किट बन गया। इसको सॉल्व करना तो आपके लिए बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि नेटवर्क थ्योरी आपको पूरा आता है। तो इस तरीके से आपका जो Three Phase Transformer है वो मैंने चार सेगमेंट में कंप्लीट किया है, फेजर ग्रुप में किया है, क्लॉकवाइज वाला देख लीजिएगा, अब मैं यहाँ डिटेल वर्जन नहीं पढ़ा सकता। फेजर डायग्राम कैसे बनते हैं मैंने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा है, जिसको भी मन है तो लेक्चर नंबर 59 देख लेना। तीन रूल, इसका इंप्लीमेंटेशन इन क्वेश्चंस में है, आप देखिएगा बहुत ध्यान से इन क्वेश्चंस को, इन क्वेश्चन को कर लीजिएगा, आपका पूरा थ्री फेज। और एक क्वेश्चन दो नंबर का जरूर आना है, और बहुत सारे बच्चे यहाँ से यहाँ का क्वेश्चन करते नहीं है, और जो क्वेश्चन बनाता है Three Phase Transformer का उसका रैंक कहीं ना कहीं बहुत इंप्रूव होता है, क्योंकि यहां से आने वाले क्वेश्चन हर कोई नहीं कर पाता है, ठीक है। देन हार्मोनिक्स के बारे में कोई भी न्यूमेरिकल आता नहीं गेट एग्जामिनेशन, बट जो भी थ्योरेटिकल पोर्शन था वो मैंने जल्दी जल्दी बता दिया है आपको, ठीक है। थ्री वाइंडिंग ट्रांसफार्मर से न्यूमेरिकल की पॉसिबिलिटी रहती है हमेशा, और बहुत ही बस इस इक्वेशन का, एमएमएफ वाली इक्वेशन का ध्यान रखिएगा, और ये रेफर करके जब हम लोग प्राइमरी साइड में लाए तो ऐसे पैरेलल में कनेक्शन होगा। इतनी डिटेल Three Phase Transformer के लिए मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है। अगर जो पेड यूजर है उनके लिए तो पूरा पूरा हेल्पफुल है कि कहाँ से इतने बड़े, जो मैंने इतना बड़ा लार्ज वर्जन में जो पढ़ा है उसको कॉम्पैक्ट कर रहा हूं मैं। और जो लोग नहीं भी यूजर है तो प्लीज वो कोरोना सब्सक्रिप्शन मंथली पैकेज ले लीजिए, उसके अंदर सब कुछ अवेलेबल है, सारे सब्जेक्ट। और प्लीज गाइस कमेंट करिए आपको कैसा लग रहा है रिवीजन सीरीज, तभी मैं पावर सिस्टम का कंटिन्यू करूंगा, अदरवाइज सिर्फ मशीन का ही करूंगा, ठीक है। पावर सिस्टम का तभी होगा जितना मशीन में अगर मुझे रिस्पॉन्स मिलेगा, क्योंकि ये सिर्फ मैं आपके लिए कर रहा हूं। अगर रिविजन सीरीज की बात करूं तो अगर आपके लिए यूजफुल है तो आप प्लीज कमेंट करके बताइए, अगर यूजफुल नहीं है तो फिर पावर सिस्टम में आपका भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मेरा भी नहीं करूंगा। मैं समझूंगा कि आपको मैंने पूरा पूरा जो पढ़ाया है फुल आपने अपने हिसाब से शॉर्ट नोट बना ली है, ठीक है। तो प्लीज कमेंट करिए, शेयर करिए, क्योंकि कॉम्पैक्ट इंफॉर्मेशन में मशीन और पावर सिस्टम दोनों कवर करूंगा। पावर सिस्टम आपके ऊपर है, आपके रिस्पॉन्स के ऊपर है, बट मशीन पूरा पूरा भी कवर करूंगा। नेक्स्ट लेक्चर हम लोग डीसी मशीन स्टार्ट करेंगे, और डीसी मशीन को भी बहुत ही सुंदर तरीके से, बहुत ही कॉम्पैक्ट तरीके से मैं आपको बता दूंगा कि क्या-क्या चीजें आपको एक्चुअल एग्जाम में ध्यान रखनी होती है। थ्योरी के नाम पे बहुत कुछ पढ़ा जाता है, चीजों को समझने के लिए बहुत कुछ पढ़ा जाता है, बट आपको वाकई में एग्जाम में कौन-कौन से पॉइंट्स ध्यान रखना है, सिर्फ उन्हीं पॉइंट के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में डीसी मशीन के साथ।